अध्याए बारा उन ज्ञानी पक्षियों ने महर्शी जैमनी से आगे कहा। हे महर्शी, आपका दूसरा प्रश्न किस तरह से एक जीव जन्म लेता है। उसका उत्तर सुनिये। अपने पूर्व जन्म के पाप और पुण्यों का हिसाब लेने के बाद, जब जीव अपनी माता के गर्ब में स्थापित होता है, तो उसे अपना पूर्व जन्म ठीक ठीक याद होता है। गर्ब में ही जीव यह तै करता है कि वो सारे पुराने पाप छोड़ेगा, पुन्य कमाएगा और इस चक्र से मुक्ति पाएगा। दैव की प्रेरणा से पूर्व जन्मों में उसने जो जो भी कलेश भोगे हैं, वो सब उसे याद होते हैं। उसके बाद काल करम से वह अदो मुख जीव जब नौवे या दस्वे महिने का होता है, तब उसका जन्म होता है। वह बहुत ही दुखी मन से व्यतित होकर रोते हुए गर्ब से निकलता है। उदर के निकलने पर बहुत बीड़ा होने के कारण उसे मूर्चा आ जाती है। फिर वायू के इस पर्ष से वो सचेत होता है। तब ही भगवान विश्नु की मोहिनी माया उसको अपने वश में कर लेती है। और वश में होते ही उसका पूर्व ग्यान नश्ठ हो जाता है। इस तरह ग्यान भ्रष्ठ हो जाने के बाद वैजीव पहले तो बाल्य आवस्था को प्राप्त होता है। फिर कौमार आवस्था, यौवना अस्था और व्रद्धा आवस्था में प्रवेश करता है। नारकी जीव घोर तुकधाई नरकों में गिराये जाते हैं। स्वर्ग में भी ऐसा दुख होता है जिसकी कोई तुलना नहो। स्वर्ग में पहुशने के बाद से ही मन में इस बात की चिंता बन जाती है कि पुन्य खत्म हो जाने पर हमें यहां से वापस नीचे गिरना पड़ेगा। साथ में नरक में पड़े हुए जीवों को देख कर बहुत दुख होता है कि कभी हमें भी ऐसी दुर्गती भोगनी होगी। इस बात से दिन रात अशान्ती बनी रहती है। जन्म लेने के बाद बाल्यावस्था और व्रद्धावस्था में भी दुख ही दुख भोगने पड़ते हैं ऐसे प्राणी को। हेपिताश्री इस तरह एक जीव माता के गर्ब में स्थापित होता है तब उसे अपने सारे पाप पुन्य याद होते हैं। जन्म लेने के भाद वो अपने पाप पुन्य भूल जाता है। लेकिन सत्पुरुषों की संगती में रहकर वेदों का पठन पाठन करके वो पुन